इस video में आज हम सीखेंगे हायर ये वाला जो न्यू मॉडल का जो गीज़र है, इसको किस तरह रिपेयरिंग किया जाता है, इसको खोलने का सिस्टम कुछ अलग है। अब इस पर जो प्रॉब्लम आ रहा है, इस पर पावर सप्लाई तो है लेकिन गीज़र ऑन नहीं हो रहा था। तो खोलने का जो सिस्टम है उसको ऊपर का टॉप और नीचे का टॉप दोनों पार्ट अलग हो जाता है। मतलब इसको मतलब ज़्यादातर जो गीज़र होता है वो नीचे का पोर्शन में इलेक्ट्रिक का जो पोर्शन होता है वो अलग पार्ट से बना हुआ होता है, लेकिन ये वाला आपका इलेक्ट्रिक का जो कनेक्शन है पूरा अंदर है। मतलब ये वाला जो गीज़र है हायर का, इस पर आपको रिपेयरिंग करने का होगा तो आपका टैंकी के साथ साथ पूरा थर्मोकोल का जो पीस है पूरा निकलना पड़ेगा। तो हम लोग इसको खोला था तो रिपेयरिंग भी हो गया, तो फिटिंग करने पहले देख लेते हैं, उसके बाद देखेंगे इस पर क्या रिपेयरिंग किया, मतलब इस पर क्या प्रॉब्लम था। तो फिटिंग करने के टाइम आपको दो पार्ट पे डिवाइड होगा, मतलब पूरा बीच में से दो पार्ट अलग अलग होगा। मतलब नीचे का जो पोर्शन का प्लास्टिक का बॉडी है, उसके बाद थर्मोकोल है, उसके ऊपर टैंकी है। थर्मोकोल को हम लोग बिठा लिए, उसके बाद टैंकी को बिठाएंगे। टैंकी को बिठाने से पहले लोग जो उसका जो मतलब अंदर का हीटिंग एलिमेंट है उसका वायरिंग डायग्राम कर लेंगे। वायरिंग डायग्राम में तो आता है उसका हीटिंग एलिमेंट के साथ दो पॉइंट होता है, फेज और न्यूट्रल। जो वायर थर्मोस्टेट जो होता है, हीट हीट टेम्परेचर कंट्रोल करने के लिए जो थर्मोस्टेट होता है वहाँ से वाया होके आता है। और यहाँ पे दो सेंसर है, सब में होता है। ये दोनों सेंसर एक ही उसका होल है, मतलब एक ही पाइपलाइन के अंदर दिया हो रहता है। मतलब दो सेंसर इसलिए होता है, एक ऑटो कट के लिए है, दूसरा भी ऑटो कट के लिए है, लेकिन दो सेफ्टी के लिए यूज़ होता है। तो टैंकी बिठाने के बाद उसको चारों तरफ जो गैप है वो सही तरह से बैठा है कि नहीं वो देख लेना पड़ेगा। जैसे वो बिठा देते हैं उसके बाद हम लोगों का काम होता है ऊपर का टॉप का। लेकिन ऊपर का टॉप का जो मतलब कवर है उसको लगाने से पहले आपका जो हीटिंग पाइप है और जो नॉर्मल पानी का पाइप है उसका कलर मैच करने के उसका जो कैप है वो सेम तरीके से होना चाहिए। नहीं तो इसमें क्या होगा, आपको बाहर का कैप के हिसाब से आपका जो पानी का नल है उसको कनेक्शन करते हैं आप बाहर, क्योंकि अंदर तो बाद में दिखेगा नहीं कौन सा कलर के हुआ। इसके लिए पहले बारी लगाने के टाइम अंदर के साथ बाहर का मतलब सेम एडजस्ट करके लगाना पड़ेगा। उसके बाद टैंकी के ऊपर का जो पोर्शन आता है मतलब थर्माकोल का, वो बिठा देना पड़ेगा। लेकिन नॉर्मल जो अदर्स कंपनी होता है उस पर क्या होता है, ये पूरा पार्ट खोलने का ज़रूरत नहीं पड़ता है। आपका कुछ भी प्रॉब्लम होता तो नीचे का जो पोर्शन है इलेक्ट्रिक पार्ट्स के लिए उसका जो कवर होता है वो अलग होता है, उसको खोलने से ये मिल जाता है।
अब इसको बाहर से भी चेक कर सकते हैं कि सिस्टम कंप्लीट है कि नहीं। आपको मीटर को क्वान्टिटी रख के दोनों फेज़ और न्यूट्रल का जो क्रॉप है उसका मतलब उस पर टच करेंगे तो बाजार बजना चाहिए, और अर्थिंग के साथ और न्यूट्रल और अर्थिंग के साथ दोनों में नहीं बजना चाहिए। तो जैसे देखिए ये बाजार मतलब कंटिन्यू क्वान्टिटी और बाजार दोनों बज रहा है फेज़ और न्यूट्रल पे, मतलब इसका सही हो गया। अब इसको फिटिंग कर देंगे। फिटिंग करने के बाद जानेंगे इस पर क्या प्रॉब्लम था और इसको क्या रिपेयरिंग किया हो। इस पर प्रॉब्लम आ रहा था, इसका जो मेन पावर सप्लाई है मतलब मेन प्लग है इलेक्ट्रिक का, उस पर तो पावर आ रहा था लेकिन ये ऑन नहीं हो रहा था। इसका मतलब ये नहीं है इसका जो थर्मोस्टेट है वो ख़राब है। ये वाला जो थर्मोस्टेट है इस पर जो ट्रिपिंग का जो सिस्टम है, कोई कोई गीज़र में क्या होता है वायर के अंदर ट्रिपिंग का स्विच दिया रहता है, जैसे कैरियर का जो गीज़र होता है उस पर होता है। तो अंदर का पोर्शन हम लोग दिखा रहे हैं अभी किस तरह उसको रिपेयरिंग किया गया है। तो जैसे सबसे पहले हम लोग वायर चेक किया उसको खोलने के बाद, तो वायर चेक करने के लिए आपका मेन टॉप जो है मतलब गीज़र का जो टॉप है उसका फेज़ के साथ फेज़ वाला वायर, मतलब रेड वाला वायर और न्यूट्रल के साथ न्यूट्रल वाला वायर चेक किया हूँ तो उसका क्वांटिटी दिखा रहा है, लेकिन थर्मोस्टेट का पहले पोर्शन में मतलब मेन पावर सप्लाई में, लेकिन ये रेड और ब्लैक जो आउटपुट हुआ थर्मोस्टेट से वहाँ पे इसका क्वांटिटी नहीं बता रहा है, मतलब थर्मोस्टेट का जो आउटपुट है उस पे से ये आउटपुट नहीं दे रहा है। इसका मतलब ये थर्मोस्टेट ख़राब है, लेकिन इस पे ऐसे नहीं हुआ है, ये टिप कर गया है। अब टिप करने के लिए जैसे छोटा सा प्रॉब्लम है, जैसे नॉर्मल गीज़र में क्या होता है टिप करते हैं तो टिप करने वाला जो स्विच है उठा देते हैं तो वो चालू हो जाता है, वो वायर के साथ होता है, एक डब्बा जैसे लगा रहता है एमसीबी जैसा। कैरियर का जो गीज़र रिपेयरिंग करेंगे तो आपको पता चलेगा। लेकिन इसमें क्या है, ये टिपिंग वाला स्विच को ऑन करने के लिए पूरा सिस्टम इसको इस तरह खोलना पड़ेगा। जैसे दिखा रहा हूँ, ये ऊपर का कवर, उसका टैंकी, उसका थर्मोकोल सब कुछ निकलने के बाद आपका थर्मोस्टेट भी निकलना पड़ेगा। जैसे देखो थर्मोस्टेट के निकलने के बाद इसको उल्टा करेंगे तो एक काला जैसा दिख रहा है। सॉरी, इसको पहले इसका जो वायर जितना है निकाल देते हैं, दिखाने में आसानी रहेगा। ये जो प्रॉब्लम है इस पर बहुत ही माइनर प्रॉब्लम है, लेकिन ये माइनर प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हायर वाला ये काम बहुत ही गलत किया है। मतलब हायर का जो ये वाला जो नया मॉडल है, ये नया मॉडल और टॉप मॉडल है, लेकिन फिर भी ये मतलब जो सिस्टम किया है बहुत ही गलत किया है, क्योंकि टिपिंग वाला सिस्टम में बार बार टिप कर जाएगा, जैसे टैंकी में पानी नहीं रहेगा या वोल्टेज में, जैसे ये वाला जो काला वाला जो बटन दिख रहा है ये टिप कर जाएगा तो बाहर आ जाएगा, तो फिर थर्मोस्टेट का जो आउटपुट का कनेक्शन है वो नहीं छोड़ेगा।
तो आपको टिप को जो टिप कर जाएगा तो ऑन करने के लिए उसको पुश करना पड़ेगा। फिर वो स्विच पुश करने के लिए पूरा सिस्टम खोलना पड़ेगा। जैसे हम लोग इसको पुश कर दिया हूँ, मतलब जो आखिर में और भी दिखाएंगे मतलब किस तरह काम करता है। पहले इसको चेक कर लेते हैं। पहले जैसे हम लोग चेक किया हो इसको मेन पावर सप्लाई सही है, मतलब इसका जो मेन कॉर्ड है वो सही है, लेकिन थर्मोस्टेट आउटपुट नहीं हो रहा था। लेकिन अभी देखिए इसका टिपिंग का जो स्विच है वो पुश करने के बाद ये क्वांटिटी बता रहा है, मतलब थर्मोस्टेट सही हो गया। ये वाला काला वाला जैसे बटन दिख रहा है ये बाहर आ जाता है। किस किस क्यों बाहर आ जाता है, मतलब आपका टैंकी में पानी नहीं रहेगा, खाली हीटर मतलब गीज़र चलेगा तो भी आएगा, या कोई वायर में दिक्कत आएगा या वोल्टेज में दिक्कत आएगा तो भी आएगा। तो सिस्टम कंप्लीट हो जाने के बाद हम लोग उसको फिटिंग कर देंगे। फिटिंग करने के बाद मतलब जैसे उसको लगा हुआ था पहले से ही इंस्टॉल हुआ था तो सही लॉक पे लगा मतलब लगा होना चाहिए, मतलब जो लॉक पे हैंग हिंग मतलब उसको हिंज उसको लगा हुआ है उस पर सही तरह लगा लगा होना चाहिए और आड़ा तरह नहीं होना चाहिए, तो पानी का फोर्स कम ज़्यादा प्रॉब्लम होगा। उसके बाद जैसे यहाँ पे देखिए स्टील का जो नल लगा हुआ है कोई कलर कॉम्बिनेशन नहीं है, तो इसके लिए नल खोल को पानी निकल रहा है कि नहीं वो पहले देख लेना चाहिए। उसके बाद आपको नल को ओपन करना पड़ेगा। नल ओपन होने के बाद पूरा टैंकी भर के फिर आउटपुट से पानी निकलेगा तो ही इसको ऑन करना, नहीं तो क्या होगा ये स्विच फिर से टिप कर जाएगा। ज़्यादातर क्या होता है जैसे पानी निकल रहा है, अब इसको बंद करने के बाद तो ही ये आउटपुट का जो हीट वाला जो वायर है इसको लगाएंगे, नहीं तो जब भी इसको स्विच को ऑन कर देंगे तो पानी अंदर नहीं होने की वजह से थोड़ा देर चलने के बाद ही हीटिंग एलिमेंट अंदर बहुत गर्म हो जाएगा और टिप कर जाएगा। ये video आप लोगों को अच्छा लगेगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब के साथ साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके उसको ऑल पे सेट करके रखना इस टाइप नॉलेजफुल video देखने के लिए। तो जैसे ऑन हो गया, लेफ्ट वाला जो लाइट जल रहा है ये हीटिंग का है। अब थर्मोस्टेट को जैसे इसको कम करेंगे तो अब देखेंगे ये ऑफ हो जाएगा। जैसे एक मिनट धीरे धीरे कम करती है, ये देखो ऑफ हो गया, मतलब यहाँ तक ये हीट हो गया है। इसको फिर बढ़ाएंगे तो चालू हो गया है, मतलब ये सही तरह से काम कर रहा है। आशा करता हूँ video अच्छा लगा। video अच्छा लगा प्लीज़ सब्सक्राइब के साथ।